स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है अकबर की राजपूत नीति की विशेषताएँ। अकबर की राजपूत नीति को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन पहले कर चुके हैं। अकबर ने राजपूत नीति को लागू करते समय उनके सामने तीन विकल्प रखे। पहला, समझौते और संधियों द्वारा राजपूतों से मित्रता करना। दूसरा, अधीनता स्वीकार करने वाले राजपूत शासकों के साथ सम्मानजनक व्यवहार करना, उन्हें दरबार में उच्च पद देकर मुगल साम्राज्य का भक्त बनाना। कोई राजपूत शासक युद्ध का प्रयास करे तो उनकी सैनिक शक्ति पर काबू पाना और अधीनता स्वीकार करने पर उन्हें क्षमा करना। तीसरा, जो राजपूत शासक अकबर को अपना शत्रु समझे और किसी भी कीमत पर उसकी अधीनता स्वीकार न करे तो ऐसे शासक को नष्ट करके उन्हें मुगल साम्राज्य में मिलाना। पहला पॉइंट है राजपूतों से वैवाहिक संबंध। राजपूतों के साथ अपनी मैत्री संबंधों को मज़बूत बनाने के उद्देश्य से अकबर ने उनके साथ विवाह संबंध स्थापित किए। पंद्रह ईस्वी में आमेर के शासक भारमल ने अकबर से भेंट की, जब वह मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर यात्रा के लिए जा रहा था। 6 फरवरी पंद्रह ईस्वी को हरखाबाई का विवाह भारमल ने अकबर के साथ कर दिया, जिससे सलीम अथवा जहांगीर पैदा हुआ। इस विवाह संबंध से भारतीय राजनीति में एक नए युग का सूत्रपात हुआ। हमारे देश को कुछ महान शासक प्राप्त हुए तथा मुगल सम्राटों की चार पीढ़ियों तक राजपूतों की सेवाएँ मिलती रही। अकबर, जहांगीर, शाहजहां और दारा शिकोह, बिहारीमल अथवा भारमल के पुत्र भगवान दास तथा पौत्र मानसिंह को अकबर द्वारा मुगल दरबार में ऊँचे मनसब प्रदान किए गए। बीकानेर के शासक कल्याणमल और जैसलमेर के शासक भीम सिंह ने भी अपनी पुत्रियों के विवाह अकबर के साथ किए। जहांगीर का विवाह भगवान दास की पुत्री मानमाई अथवा मानमती के साथ किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है राजपूतों को उच्च पद प्रदान करना। अकबर ने धर्म और जाति के भेदभावों से ऊपर उठकर योग्यता के अनुसार राजपूतों को उच्च पद प्रदान किए। मुगल प्रभुत्व स्वीकार करने वाले लगभग प्रत्येक राजपूत सरदार को शाही सेवा में ले लिया गया। आमेर के भारमल, भगवान दास और मान सिंह, बीकानेर के कल्याणमल, जैसलमेर के भीम सिंह, जोधपुर के चंद्रसेन और रणथंभौर के सुरजन राय हाड़ा। अकबर ने इन्हें उच्च मनसब प्रदान किए। मानसिंह को सात हज़ार का मनसब दिया, जो सिर्फ़ राजकुमारों को ही दिया जाता था। भगवान दास को पाँच हज़ार का मनसब दिया। टोडरमल को दीवान आला अथवा केंद्रीय वित्त मंत्री नियुक्त किया। मानसिंह और भगवान दास को अफ़गानिस्तान और पंजाब जैसे महत्वपूर्ण प्रांतों का सूबेदार बनाया। आईन अकबर के अनुसार अकबर कालीन इक्यावन महत्वपूर्ण मनसबदारों में सत्रह राजपूत मनसबदार थे। भारमल, भगवान दास, मान सिंह, टोडरमल, बीरबल, उदय सिंह, राय सिंह, सुरजन राय हाड़ा।
अकबर ने राजपूतों की बहुमूल्य सेवाएँ प्राप्त की। नेक्स्ट पॉइंट है धार्मिक स्वतंत्रता। अकबर ने राजपूतों के साथ साथ सभी हिंदुओं को धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की। राजपूतों के विरुद्ध युद्धों को धर्म युद्ध का नाम देना बंद कर दिया। सैनिक अभियानों के समय मंदिर और मूर्तियों को भी नहीं तोड़ा गया। धार्मिक स्थानों को लूटा भी नहीं गया। सभी को अपनी इच्छा अनुसार धार्मिक क्रिया करने का अधिकार था। उन्हें पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान की गई थी। राजपूतों को दरबार में तिलक लगाकर आने की छूट दी गई थी। वह स्वयं भी कभी कभी तिलक लगाकर आता था और सूर्य की उपासना करता था। अनेक धार्मिक प्रतिबंधों को समाप्त कर दिया। पंद्रह ईस्वी में अकबर ने तीर्थ यात्रा पर लगने वाले कर को समाप्त कर दिया। पंद्रह में जजिया कर की समाप्ति की घोषणा कर दी। सभी को अपनी इच्छा अनुसार धार्मिक पूजा पाठ तथा धार्मिक कार्य करने की स्वतंत्रता प्रदान की। नेक्स्ट है सामाजिक सुधार। अकबर ने राजपूत अथवा हिंदू समाज में प्रचलित बुराइयों को दूर करने का प्रयास किया। सती प्रथा को समाप्त करने का निश्चय किया और आदेश जारी किया कि किसी भी स्त्री को उसकी इच्छा के विरुद्ध जबरदस्ती सती नहीं किया जाएगा। कन्यावध और बाल विवाह इनको रोकने का फरमान जारी किया। विवाह के लिए लड़कों की आयु 16 वर्ष और लड़कियों की आयु 14 वर्ष निश्चित कर दी और विधवा विवाह का भी समर्थन किया। नेक्स्ट पॉइंट है राजपूतों को आंतरिक स्वतंत्रता। अकबर ने राजपूतों को अपने पक्ष में करने के लिए आंतरिक प्रशासन की स्वतंत्रता प्रदान की। उसने राजपूतों के आंतरिक मामले में कोई दखल नहीं किया। अकबर की अधीनता स्वीकार करने वाले राजपूत शासक मुगल सम्राट को वार्षिक कर देते थे। समय समय पर उपहार देने दरबार में भी उपस्थित होते थे। मुगल सम्राट के नाम के सिक्के जारी करते थे। इसके बावजूद वे अपनी इच्छा से अपने अपने क्षेत्रों का प्रशासन चलाते थे। अकबर उनके प्रशासन में कोई हस्तक्षेप नहीं करता था। राजपूत शासक, शासन प्रबंध और राज्य अधिकार के मामले में पूर्णतः स्वतंत्र थे। नेक्स्ट पॉइंट है विरोधी राजपूतों से युद्ध। मेवाड़, रणथंभौर और कालिंजर के शासकों से अकबर की अधीनता स्वीकार करने को कहा गया, लेकिन इन्होंने इनकार कर दिया। अकबर ने इनके पास कई बार मैत्री संदेश भेजा, जिसे इन्होंने अस्वीकार करने पर अकबर ने इन्हें समाप्त करने का निश्चय किया। पंद्रह ईस्वी में मेवाड़ पर अकबर ने आक्रमण किया। राणा उदय सिंह सुरक्षित पहाड़ियों में चला गया। चित्तौड़ की रक्षा का भार जयमल और फत्ता पर था। इन्होंने वीरता का परिचय दिया, लेकिन चित्तौड़ पर मुगलों का अधिकार हो गया। पंद्रह ईस्वी में अकबर ने रणथंभौर के दुर्ग पर आक्रमण किया। यहाँ का शासक सुरजन राय हाड़ा था, जिसने युद्ध में हारने के बाद अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। रणथंभौर पर अकबर का अधिकार हो गया। सुरजन राय को पहले गढ़ कटंगा का किलेदार तथा बाद में बनारस और चुनार का गवर्नर बना दिया गया। कालिंजर पर राजा रामचंद्र का शासन था। अकबर ने मजनू खां के नेतृत्व में पंद्रह ईस्वी में सेना भेजी। रामचंद्र ने मेवाड़ और रणथंभौर के पतन से घबराकर अधीनता स्वीकार कर ली। कालिंजर को मुगल राज्य में मिला लिया गया और रामचंद्र को इलाहाबाद की जागीर दे दी गई। पंद्रह में राणा उदय सिंह के बाद उसका पुत्र राणा प्रताप सिंह मेवाड़ का राजा बना। इसने अकबर की अधीनता स्वीकार करने से इनकार कर दिया। अकबर ने मान सिंह और आसफ खां के अधीन सेना भेजी। पंद्रह क्षेत्र में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। इसमें मुगलों की विजय हुई। राणा ने गोगुंदा को छोड़कर पर्वतों में सुरक्षित स्थान पर चला गया। जनवरी पंद्रह में इसकी मृत्यु हो गई। इसके पुत्र अमर सिंह ने अधीनता स्वीकार करने से इनकार कर दिया। तो स्टूडेंट्स, ये थे अकबर की राजपूत नीति की विशेषताएँ, जो बी ए सेकेंड सेम के लिए उपयोगी हैं। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करें। Thank you.